दोस्तों नमस्कार, मैं डॉक्टर संतोष कुमार स्वागत करता हूं आपका मेरे YouTube चैनल बी हेल्दी में। दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं, आज मैं चंद्रप्रभा वटी जो एक बहुत ही फेमस प्रसिद्ध आयुर्वेदिक औषधि है उसके बारे में आपको बताने जा रहा हूं। और आज के वीडियो में मैं आपको इसके क्या फ़ायदे हैं और ये किन किन बीमारियों में इसका यूज़ होता है और इसके निर्माण में कौन-कौन से इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल किया जाता है उसके बारे में मैं डिटेल से आपको बताने जा रहा हूँ। दोस्तों चंद्रप्रभा वटी का इस्तेमाल स्त्री और पुरुष के लगभग बहुत सारे बीमारियों में समान रूप से इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। यानी कि स्त्री और पुरुष में जितने तरह की बीमारियाँ होती हैं, जैसे मूत्र विकार हो गए, यानी urinary tract इन्फेक्शन जो हो जाते हैं, या पुरुषों में वीर्य विकार हो जाता है, यानी कि सीमेन में जो प्रॉब्लम्स आ जाती है, धाध वोध की शिकायत हो जाती है, पेशाब में जलन होना, पथरी के वजह से पेशाब में जलन होना, अगर उसमें पस आता है पेशाब में, या और भी बहुत तरह के जलन हो जाती है पेशाब में, पेशाब बार बार आता है, या स्त्री और पुरुष में जो ये दिक्कतें होती है उसमें ये बहुत ही अच्छा काम करता है। दोस्तों इसके बारे में मैं आगे और डिटेल से बताऊंगा कि किन किन बीमारियों में इसका इस्तेमाल किया जाता है। सबसे पहले मैं इसके बारे में और बत, और चीज़ें आपको बता देता हूं। दोस्तों जैसा कि नाम है चंद्रप्रभा, चंद्र का मतलब होता है चंद्रमा और प्रभा का मतलब होता है चमक, यानी कि वैसी दवाई जिसके इस्तेमाल से हमारा जो शरीर है चंद्रमा के समान चमकने लग जाता है, वही है चंद्रप्रभा वटी। दोस्तों डाबर और इसके जैसी बहुत बड़ी-बड़ी जो कंपनियां हैं, औषधि निर्माता कंपनियां हैं जो आयुर्वेदिक औषधियों का निर्माण करती है हमारे देश में, वो सारी की सारी कंपनियां इस चंद्रप्रभा वटी को बनाती हैं और सबका समान रूप से असर होता है हमारे शरीर में। तो दोस्तों आप डाबर के अलावा और भी जो भी कंपनियां जो प्रसिद्ध कंपनियां हैं, बड़ी कंपनियां हैं, ब्रांडेड कंपनियां हैं, उनका आप चंद्रप्रभा वटी इस्तेमाल कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि आप डाबर का ही इस्तेमाल करें। तो दोस्तों आइए मैं आपको इसमें कौन-कौन से इंग्रेडिएंट्स हैं उसके बारे में आपको बता देता हूं। दोस्तों अगर इस लीफलेट को जो यहाँ पे लेबल लगा हुआ है उसको आप हटाएंगे तो इसके अंदर सारी इंग्रेडिएंट्स के बारे में बताया हुआ है। दोस्तों इसमें मैंने जहाँ तक देखा है लगभग सैंतीस प्रकार के इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल किया गया है इस चंद्रप्रभा वटी को बनाने के लिए। दोस्तों आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि शरीर में ऐसा कोई भी बीमारी नहीं होगा जो ये ठीक नहीं करता है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, आपको दिखाई दे रहा होगा कि बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स हैं इसमें, लगभग सैंतीस प्रकार के इंग्रेडिएंट्स हैं जिनके इस्तेमाल से ये बनाया हुआ होता है। दोस्तों इस तरीके से आप इसमें आप पढ़ सकते हैं कि इसमें कौन-कौन सी बीमारी में इसका इस्तेमाल किया जाता है मेन मेन रूप में। और जहाँ तक अब मैं प्राइसिंग की बात कर लूँ तो ये फिफ्टी रुपीज़ का आता है। इसमें आपको चालीस टैबलेट के आसपास इसमें चालीस टैबलेट आते हैं फिफ्टी रुपीज़ में। बहुत सस्ती है, ज़्यादा महंगी भी नहीं है। इसी के आसपास और भी जितनी भी कंपनियां हैं उसके भी प्रोडक्ट आते हैं। तो चलिए, तो आइए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको स्त्रियों में यानी महिलाओं में कौन-कौन सी ऐसी बीमारियां होती हैं जिसमें इस चंद्रप्रभा वटी का इस्तेमाल किया जाता है उनके इलाज के लिए। दोस्तों, स्त्रियों में जो गायनेकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स होती हैं, जैसे यूट्रस कमज़ोर होना, उसमें गांठ पड़ जाना यानी सिस्ट हो जाना, और ब्लीडिंग टाइम यानी कि पीरियड समय में ज़्यादा दिनों तक ब्लीडिंग होना होना उसमें इस चंद्रप्रभा वटी का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा स्त्रियों में जो urinary tract infection हो जाता है, यानी कि बार बार पेशाब आना, उसमें जलन होना, उसमें पस आना, पेशाब का रंग लाल हो जाना, या ज़्यादा पेशाब करते समय दर्द होना, या सुजाक की प्रॉब्लम होना, या leokorrhoea जो बीमारी होती है, श्वेत प्रदर की जो बीमारी होती है, उसमें भी इस चंद्रप्रभा वटी का इस्तेमाल बहुत ही अच्छा असर करता है इन बीमारियों में। दोस्तों, इसके अलावा जो मूत्र मार्ग में सूजन हो जाती है, जिसकी वजह से कभी पेशाब करते समय पेशाब के साथ खून आने लग जाता है, उसमें भी इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा अगर उनको कब्ज की शिकायत रहती है या ज़्यादा दिन बीमार रहने के कारण जो कमजोरी आ जाती है, उसमें तरह तरह की कठिनाइयाँ होने लग जाती हैं, कमजोरी की वजह से चक्कर आने लग जाता है, शरीर क्षीण हो जाता है, कमज़ोर हो जाता है, बल ख़त्म हो जाता है, उसमें अगर कुछ महीनों तक इसका इस्तेमाल किया जाए तो उनको बल वृद्धि होती है और जो भी कठिनाइयाँ होती हैं वो धीरे-धीरे समाप्त हो जाती है। इसके अलावा दोस्तों, स्त्री और पुरुषों में जो पेशाब के किडनी के पथरी की जो शिकायत होती है, यानी कि किडनी स्टोन की जो शिकायत होती है, इसमें भी इसका उपयोग किया जाता है अन्य दवाइयों के संयोजन के साथ। दोस्तों, चंद्रप्रभा वटी और सिस्टोन नामक एक हिमालय कंपनी की जो दवाई आती है, उसके साथ इसका अगर सेवन कुछ महीनों तक किया जाए, जो किडनी में पथरी होती है और पथरी के वजह से जो किडनी में सूजन आ जाती है, पेशाब के जो नली में सूजन आ जाती है, यूरेथ्रा में जो सूजन आ जाती है, और या पेशाब के साथ अगर खून आ रहा है, पस आ रहा है, तो उसमें काफ़ी हद तक आराम मिलता है और वो बीमारी जो पथरी नामक जो बीमारी होती है, जो पथरी होती है, धीरे धीरे टूट टूट के गल गल के बाहर निकल जाती है पेशाब के रास्ते से। तो इसके बारे में अगर आपको और जानकारी चाहिए तो मुझे कमेंट कर सकते हैं, उसके बारे में मैं और आज आ, आपको ज़्यादा डिटेल दे पाऊँगा वहाँ पे। तो दोस्तों चंद्रप्रभा वटी का इस्तेमाल वैसे तो बहुत सारी बीमारियों में किया जाता है, लेकिन अभी जो मैंने बीमारियों के नाम रखे हैं उसमें इसका इस्तेमाल बहुत ही अच्छा असर छोड़ता है। पुरुषों के बीमारियों में जैसे सुजाक की वजह से उनको इंद्रियों में फुंसियाँ हो जाती है, पेशाब में जलन होता है, धाध की समस्या होती है, यानी कि पेशाब करने के बाद जो वीर्य निकल जाता है, उसमें ये दवाई और इसके साथ में और दवाइयों के संयोजन से ये बहुत ही उस बीमारी में राहत पहुंचाता है। और पुरुषों में भी अगर किडनी की जो पथरी की समस्या होती है, इसमें भी ये बहुत अच्छा काम करता है। इसका जहाँ तक डोज़ की बात है, अगर ज़्यादा ही तकलीफ़ होती है तो हम उसको दो दो गोली तीन टाइम दूध के साथ या पानी के साथ वो देते हैं मरीज़ को, और जिससे जिससे उसको बहुत ज़्यादा लाभ मिलता है। अगर सामान्य से कोई समस्या होती है तो उसमें दो दो गोली सुबह शाम काफ़ी रहता है। तो दोस्तों इस प्रकार से यह चंद्रप्रभा वटी जो औषधि है स्त्री पुरुष के सभी बीमारियों में समान रूप से काम करती है। अगर किसी बीमारी विशेष में इस मेडिसिन का, इस औषधि का लगातार कुछ महीनों तक इस्तेमाल करा दिया जाए बीमारी के लक्षणानुसार, तो हंड्रेड परसेंट वो बीमारी क्योर हो जाती है, वो बीमारी ठीक हो जाती है। तो दोस्तों आशा करता हूं आपको मेरे द्वारा दी गई इस चंद्रप्रभा वटी के बारे में जानकारी पसंद आया होगा। अपने मित्रों को ज़रूर शेयर करें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अब तक आपने मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें। और अगर इस वीडियो से संबंधित कोई भी आपके मन में प्रश्न है या किसी बीमारी के बारे में और आप, आपको किसी और अन्य बीमारी के बारे में आपको जानकारी चाहिए तो मुझे कमेंट कर सकते हैं। मैं हमेशा तैयार हूँ आपको रिप्लाई करने के लिए। तो मिलते हैं नए वीडियो में नए विषय के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।